हेलो बच्चों, देखिए अभी हम लोग क्लास ग्यारह झारखंड बोर्ड परीक्षा में बीते कल 18 अप्रैल को हुए Economics Arts में पूछे गए सभी एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सही सही आंसर को देखेंगे, जो कल यानी 20 अप्रैल को होने वाली साइंस एवं कॉमर्स में Economics एग्जाम के लिए वरदान साबित होगी। देखिए, बीते कल 18 अप्रैल को आर्ट्स में Economics का एग्जाम था, उसमें पूछे गए सभी एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर को देखने से कल को होने वाली साइंस एवं कॉमर्स के स्टूडेंट के लिए Economics एग्जाम के लिए वरदान साबित होगी। यानी साइंस एवं कॉमर्स के स्टूडेंट को आर्ट्स वाला क्वेश्चन देखने से यह मालूम चलेगा कि एग्जाम में क्वेश्चन Economics में कैसा पूछता है, कैसा पूछेगा, ठीक है, कि आपको किस तरह से तैयारी करना है। तो चलिए वीडियो को पूरा अंतिम तक देखते हैं और पूरा समझते हैं क्वेश्चन का आंसर के साथ। देखिए आगे सवाल नंबर एक से, सवाल नंबर एक को पढ़िए। एक नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आर्थिक क्रिया का एक उदाहरण कौन सा है? इनमें से कौन आर्थिक क्रिया का एक उदाहरण है? देखिए, आर्थिक क्रिया मतलब होता है वे सभी क्रियाएं जिनसे मनुष्य को आय की प्राप्ति होती है, ठीक है, वे सभी क्रियाएं जिनसे मनुष्य को आय की प्राप्ति होती है, इनकम की प्राप्ति होती है, उसे आर्थिक क्रियाएं कहते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन में खोजिए कि किससे मनुष्य को आय प्राप्त होता है, वो आर्थिक क्रिया कहलाएगा। पहला है दोस्त की शादी में शामिल होना, इससे आय प्राप्त नहीं होगा तो इसको बोलेंगे गैर आर्थिक क्रिया। दूसरा, घर में पूजा करना गैर आर्थिक क्रिया, क्योंकि इससे आय प्राप्त नहीं होता है। तीसरा, विद्यालय में पढ़ाना, हाँ यह आर्थिक क्रिया है, ठीक है, विद्यालय में पढ़ाना यह आर्थिक क्रिया है क्योंकि इससे आय प्राप्त होगा। चौथा, अपने घर की सफाई करना जो गैर आर्थिक क्रिया है क्योंकि इससे आय प्राप्त नहीं होगा। तो एक नंबर सवाल का सही उत्तर होगा ऑप्शन तीन, विद्यालय में पढ़ाना आर्थिक क्रिया का उदाहरण है जिससे आय प्राप्त होता है। आगे देखिए सवाल नंबर दो, सवाल नंबर दो को पढ़िए। क्वेश्चन नंबर दो है, संख्याकी के अंतर्गत किसका अध्ययन होता है? संख्याकी यानी स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत किसका अध्ययन होता है? ऑप्शन ए आंकड़ों का संग्रह, ऑप्शन बी आंकड़ों का वर्गीकरण, ऑप्शन सी आंकड़ों का विश्लेषण, ऑप्शन डी इनमें सभी। ठीक है, तो संख्याकी स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत इनमें सभी का अध्ययन होता है। ठीक है, दो का सही उत्तर होगा चार, इनमें सभी।
आगे देखिए सवाल नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन को पढ़िए। तीन नंबर क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र जीवन के कारोबार के संदर्भ में मनुष्य का अध्ययन है। यह कथन किस अर्थशास्त्री का है? अल्फ्रेड मार्शल का, ठीक है, अल्फ्रेड मार्शल का। यानी तीन नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन तीन होगा, ऑप्शन तीन। अल्फ्रेड मार्शल के अनुसार अर्थशास्त्र मानव कल्याण का विज्ञान होता है, ठीक है। अल्फ्रेड मार्शल ने कहा है कि अर्थशास्त्र मानव कल्याण का विज्ञान होता है। क्वेश्चन नंबर तीन का सही उत्तर ऑप्शन तीन, अर्थशास्त्र जीवन के कारोबार के संदर्भ में मनुष्य का अध्ययन है, यह कथन मार्शल ने कहा था। आगे देखिए सवाल नंबर चार, क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़िए और समझिए। द्वितीयक आंकड़ा का एक स्रोत है, सेकेंडरी डाटा का एक स्रोत है, इंटरनेट और पत्रिका दोनों होगा, एक और दो दोनों होगा, दोनों, ठीक है। द्वितीयक आंकड़ा सेकेंडरी डाटा का एक स्रोत है, इंटरनेट और पत्रिका दोनों होगा, एक और दो दोनों, यानी ऑप्शन तीन होगा, तीन। आगे देखिए सवाल नंबर पांच, क्वेश्चन नंबर फाइव को पढ़िए और समझिए। भारत में जनगणना का कार्य किस संस्था के द्वारा होता है? राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन के द्वारा, ठीक है। भारत में जनगणना का कार्य राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन यानी एनएसएसओ, एनएसएसओ मतलब national sample survey organisation, NSSO के द्वारा जनगणना का कार्य भारत में होता है। यानी क्वेश्चन नंबर पांच का सही उत्तर होगा एक, पांच का एक। आगे देखिए सवाल नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह को पढ़िए, सिक्स नंबर। स्वतंत्र भारत में सर्वप्रथम किस वर्ष जनगणना हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। स्वतंत्र भारत में सर्वप्रथम जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। छह का सही उत्तर दो होगा, ऑप्शन दो। आगे देखिए सवाल नंबर सेवन, सात नंबर क्वेश्चन को पढ़िए। सवाल नंबर सेवन है, आंकड़ों का कालिक वर्गीकरण का आधार क्या होता है? आंकड़ों का कालिक वर्गीकरण का आधार क्या होता है? समय, ठीक है। कालिक वर्गीकरण मतलब समय के अनुसार वर्गीकरण। सात का सही उत्तर होगा एक, काल मतलब समय होता है, काल मतलब समय, यानी कालिक वर्गीकरण, इसका मीनिंग होगा समय के अनुसार वर्गीकरण। सात का सही उत्तर एक होगा, एक। सेवन का ऑप्शन एक समय।
आगे देखिए सवाल नंबर एट, आठ नंबर क्वेश्चन को पढ़िए। आठ नंबर क्वेश्चन है, दंडालेख किस प्रकार के चर के लिए बनाए जाते हैं? संतत चर, विभक्त चर, संतत और विभक्त दोनों चर, तो दोनों होगा, ठीक है। आठ का सही उत्तर तीन होगा, एक और दो दोनों, आठ का तीन। आगे देखिए सवाल नंबर नाइन, नौ नंबर क्वेश्चन को पढ़िए। नौ नंबर क्वेश्चन है, आंकड़ा बारह, तेरह, आठ, नौ, ग्यारह, चौदह तथा पच्चीस की माध्यिका क्या होगी? ठीक है, सवाल नंबर नौ में दिया है कि आंकड़ों का माध्यिका क्या होगी। तो माध्यिका निकालने के लिए पहले आंकड़ों को एक निश्चित क्रम में आरोही या अवरोही, घटते या बढ़ते क्रम में अरेंज करना पड़ता है। तो हमने यहाँ पर आरोही क्रम में बढ़ते क्रम में अरेंज कर लिया है, तो हो जाएगा आठ, नौ, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पच्चीस। अब आंकड़ा गिनना है कितना गो है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ठीक है, टोटल सात आंकड़ा है। तो ऑटोमेटिक बाएं से तीन बाद दाएं से तीन बाद बीच में होगा चार नंबर वाला, यानी बारह, बारह आपका माध्यिका हो गया। माध्यिका मतलब क्या, माध्यिका, बीच का मूल्य, ठीक है। आरोही क्रम में अरेंज किए तो ठीक बीच में आएगा चार नंबर, यानी बारह, नाइन का होगा ऑप्शन एक, बारह। आगे देखिए सवाल नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस को पढ़िए। दस नंबर सवाल है, सर्वाधिक बारंबारता वाला चर क्या कहलाता है? बहुलक, ठीक है, सर्वाधिक बारंबारता वाला चर बहुलक कहलाता है, बहुलक। दस का सही उत्तर ऑप्शन चार होगा, दस का चार। देखिए बहुलक वह पद होता है जिसकी आवृत्ति आंकड़ों में सबसे अधिक होती है, ठीक है, यानी सर्वाधिक बारंबारता आवृत्ति वाला पद बहुलक कहलाता है। दस का सही उत्तर ऑप्शन चार। आगे देखिए सवाल नंबर ग्यारह, सवाल नंबर इलेवन को पढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा औसत दिए गए आंकड़ों को दो बराबर भागों में विभाजित करता है? माध्यिका, ठीक है, माध्यिका आंकड़ों को ठीक दो बराबर भागों में विभाजित करता है जो बीच का मूल्य होता है, ठीक है, माध्यिका आंकड़ों को दो बराबर भागों में बांटता है, ठीक है। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, ग्यारह का दो। आगे देखिए सवाल नंबर बारह, सवाल नंबर बारह ट्वेल्थ को पढ़िए। देखिए पच्चीस, तीस, बीस, चालीस, पचास, पंद्रह तथा दो सौ का परास क्या होगा? परास यानी रेंज, विस्तार निकालने के लिए अधिकतम सीमा में न्यूनतम सीमा को माइनस करना पड़ता है, यानी range equal to largest value L minus smallest value S, R बराबर एल माइनस एस। अधिकतम मूल्य है 200, न्यूनतम मूल्य है 15 आंकड़ा में, तो हो जाएगा 200 माइनस पंद्रह यानी एक सौ पचासी। बारह का सही उत्तर ऑप्शन दो, बारह का दो एक सौ पचासी।
आगे देखिए सवाल नंबर तेरह, थर्टीन को पढ़िए। सवाल नंबर तेरह है, माध्य विचलन का मान निम्नतम होगा यदि इसकी गणना से की जाए तो होगा समांतर माध्य, ठीक है। माध्य विचलन का मान निम्नतम होगा, न्यूनतम होगा यदि इसकी गणना समांतर माध्य से की जाएगी, यानी तेरह का सही उत्तर एक होगा, तेरह का एक। आगे देखिए सवाल नंबर चौदह, सवाल नंबर फोर्टीन को पढ़िए। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है चौदह, यदि किसी आंकड़े का मानक विचलन बत्तीस तथा समांतर माध्य एक सौ है तो विचरण गुणांक का मान क्या होगा? क्या बोला? यदि किसी आंकड़े का मानक विचलन बत्तीस तथा समांतर माध्य एक सौ तो विचरण गुणांक का मान क्या होगा? देखिए, विचरण गुणांक बराबर होता है मानक विचलन बटा समांतर माध्य गुना एक सौ, ठीक है। विचरण गुणांक बराबर होगा सिग्मा बटा एक्स बार गुना एक सौ, यानी मानक विचलन बटा समांतर माध्य गुना एक सौ। तो मानक विचलन दिया है बत्तीस, समांतर माध्य एक सौ, पुट करेंगे वैल्यू को, यानी बत्तीस बटा एक सौ गुना एक सौ, एक सौ एक सौ कट जाएगा, बचेगा बत्तीस, यानी बत्तीस प्रतिशत, ठीक है। विचरण गुणांक का मान कितना होगा? बत्तीस प्रतिशत, यानी आंसर हो जाएगा चार, ऑप्शन चार। आगे देखिए सवाल नंबर पंद्रह, फिफ्टीन को पढ़िए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, सहसंबंध गुणांक का परास क्या होता है? सहसंबंध गुणांक का परास होता है माइनस वन से प्लस वन तक, ठीक है, माइनस वन से प्लस वन के बीच, यानी पंद्रह का सही उत्तर ऑप्शन चार होगा, पंद्रह का चार। आगे देखिए सवाल नंबर सोलह, सिक्सटीन को पढ़िए। सवाल नंबर सोलह है सिक्सटीन, यदि दो चरों के बीच सहसंबंध पूर्णतः ऋणात्मक है तो सहसंबंध गुणांक का मान क्या होगा? माइनस वन। यदि दो चरों x एवं y के बीच सहसंबंध पूर्णतः नेगेटिव है तो सहसंबंध गुणांक का मान होगा माइनस वन, ठीक है, नेगेटिव है तो क्या होगा? माइनस वन, यानी सोलह का सही उत्तर ऑप्शन तीन होगा, माइनस वन। बोलेगा पूर्णतः धनात्मक तो होगा प्लस वन, ठीक है। सहसंबंध गुणांक का परिमाण होता है माइनस वन से प्लस वन तक, पूर्णतः नेगेटिव के लिए माइनस वन, पूर्णतः पॉजिटिव के लिए प्लस वन। सोलह का सही उत्तर ऑप्शन तीन। आगे देखिए सत्रह, सेवेंटीन, सत्रह नंबर क्वेश्चन को पढ़िए। कोटि सहसंबंध के विकास का श्रेय किसे दिया जाता है? स्पीयरमैन को, ठीक है। कोटि सहसंबंध के विकास का श्रेय दिया जाता है स्पीयरमैन को, ठीक है, स्पीयरमैन को, यानी सवाल नंबर सेवेंटीन, सत्रह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन तीन, सेवेंटीन का तीन।
आगे देखिए सवाल नंबर एटीन, अठारह, अठारह नंबर एटीन क्वेश्चन को पढ़िए। निम्न में से कौन सा सूचकांक खुदरा कीमतों में औसत परिवर्तन को मापता है? खुदरा कीमत होता है उपभोक्ता कीमत सूचकांक के लिए, ठीक है। बाजार में खुदरा कीमत होता है उपभोक्ता कीमत सूचकांक के लिए, यानी 18 का सही उत्तर ऑप्शन चार होगा। 18 का चार बोलेगा थोक कीमत तो होगा उत्पादक विक्रेता के लिए, ठीक है। थोक कीमत होता है उत्पादक विक्रेता के लिए और खुदरा कीमत होता है उपभोक्ता के लिए। 18 का सही उत्तर चार। आगे देखिए उन्नीस, नाइनटीन, उन्नीस को पढ़िए। सवाल नंबर 19 है, पासे का कीमत सूचकांक में किसे भार के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? वर्तमान वर्ष की मात्रा को, ठीक है। वर्तमान यानी चालू वर्ष की मात्रा को, वर्तमान यानी चालू वर्ष की मात्रा को। 19 का दो होगा, 19 का दो। आगे देखिए 20, 20 नंबर क्वेश्चन को पढ़िए, 20 निम्नलिखित में से किस सूचकांक को निर्वाह सूचकांक के नाम से जाना जाता है? उपभोक्ता कीमत सूचकांक को, ठीक है। उपभोक्ता कीमत सूचकांक को निर्वाह सूचकांक के नाम से भी जानते हैं, यानी 20 का सही उत्तर दो होगा, 20 का दो। आगे देखिए सवाल नंबर इक्कीस, ट्वेंटी वन, इक्कीस नंबर सवाल पढ़िए, ट्वेंटी वन। बर्नियर किस देश का यात्री था? फ्रांस का। बर्नियर किस देश का यात्री था? फ्रांस का। इक्कीस का चार, ट्वेंटी वन का सही उत्तर ऑप्शन चार। आगे देखिए बाईस, ट्वेंटी टू, बाईस को पढ़िए। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होते थे? प्रधानमंत्री, ठीक है। योजना आयोग या नीति आयोग दोनों का अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होता है। 22 का सही उत्तर एक होगा, 22 का एक। आगे देखिए तेईस, ट्वेंटी थ्री, तेईस को पढ़िए। भारत की अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सा है? बारहवीं, ठीक है। भारत का अंतिम पंचवर्षीय योजना बारहवीं है, बारहवीं, यानी तेईस का सही उत्तर तीन होगा, तेईस का तीन। आगे देखिए चौबीस, ट्वेंटी फोर, चौबीस को पढ़िए। भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, ऑप्शन तीन। भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी, यानी 24 का सही उत्तर ऑप्शन तीन होगा, तीन। आगे देखिए 25, 25, 25 को पढ़िए। 25 नंबर क्वेश्चन है, संवृद्धि से क्या तात्पर्य है? संवृद्धि से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन एक, वस्तुओं एवं सेवाओं की उत्पादन क्षमता में वृद्धि, सही है। दूसरा, उत्पादक पूंजी के भंडार में वृद्धि, सही है। तीसरा, परिवहन तथा बैंकिंग आदि सेवाओं का विस्तार, सही है। इनमें सभी। संवृद्धि का अर्थ होगा इनमें सभी। 25 का डी, चार नंबर।
आगे देखिए 26, 26, 26 नंबर क्वेश्चन पढ़िए। औद्योगिक नीति 1956 को किस पंचवर्षीय योजना का आधार बनाया गया था? दूसरी, ठीक है, दूसरी पंचवर्षीय योजना यानी औद्योगिक नीति 1956 में लागू हुआ था, ठीक है, दूसरी होगा, दूसरी। 26 का सही उत्तर दो होगा, 26 का दो। आगे देखिए 27, 27, 27 को पढ़िए। 27 नंबर 27, निम्नलिखित में से अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण कौन सा नहीं है? देखिए इनमें से कौन इनडायरेक्ट टैक्स अप्रत्यक्ष कर का एग्जाम्पल नहीं है? बिक्री कर अप्रत्यक्ष कर है, उत्पाद शुल्क अप्रत्यक्ष कर है, वस्तु एवं सेवा कर अप्रत्यक्ष कर है, आय कर इनकम टैक्स प्रत्यक्ष कर है, डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, जो अप्रत्यक्ष कर नहीं है। ठीक, 27 का सही उत्तर ऑप्शन चार होगा। इनकम टैक्स आय कर प्रत्यक्ष कर है, डायरेक्ट टैक्स है, अप्रत्यक्ष कर नहीं है। अप्रत्यक्ष कर होगा बिक्री कर, उत्पाद शुल्क, वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी, ठीक है। ऑप्शन एक दो तीन अप्रत्यक्ष कर का एग्जाम्पल है, लेकिन ऑप्शन चार आय कर इनकम टैक्स डायरेक्ट टैक्स है, प्रत्यक्ष कर है, जो अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है। 27 का ऑप्शन चार। आगे देखिए 28, 28, 28 को पढ़िए। निम्न में से कौन सा देश विश्व में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? भारत। भारत पूरे विश्व में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है, ठीक है, यानी 28 का सही उत्तर ऑप्शन चार होगा, भारत। और बोलेगा कि सबसे अधिक सूती वस्त्र उद्योग कहाँ है? तो पाकिस्तान में है। सबसे अधिक सूती वस्त्र उद्योग का पाकिस्तान में है, टेक्सटाइल का पाकिस्तान में। और पूरे विश्व में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है, भारत, ऑप्शन चार। आगे देखिए उनतीस, ट्वेंटी नाइन, उनतीस नंबर क्वेश्चन को पढ़िए, ट्वेंटी नाइन। निम्नलिखित में किस योजना के अंतर्गत भारतवासियों को बैंक खाता खोलने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है? प्रधानमंत्री जन धन योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत भारतवासियों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा बैंक खाता खोलने के लिए हमेशा प्रोत्साहित किया जाता है प्रधानमंत्री जन धन योजना से, ठीक है। उनतीस का सही उत्तर होगा चार, उनतीस का चार। आगे देखिए सवाल नंबर तीस को, सवाल नंबर थर्टी को पढ़िए। सवाल नंबर तीस कहता है, तीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा मानव पूंजी का एक स्रोत नहीं है? मानव पूंजी होता है शिक्षा, प्रशिक्षण, स्वास्थ्य, ये सब, ठीक है। भौतिक पूंजी होता है सड़क, ठीक है, पुल, हवाई अड्डा, जिसको बोलते हैं आर्थिक विकास, ठीक है। और मानव पूंजी का सामाजिक विकास होता है शिक्षा से, प्रशिक्षण से, स्वास्थ्य से, ठीक है। तो मानव पूंजी का एक स्रोत कौन नहीं है? सड़क निर्माण में निवेश, ठीक है। सड़क निर्माण में निवेश एक भौतिक पूंजी है, एक आर्थिक विकास है, ठीक है। तीस का सही उत्तर ऑप्शन तीन होगा, तीस का तीन। बाकी एक नंबर शिक्षा में निवेश, दो नंबर प्रशिक्षण में निवेश, चार नंबर स्वास्थ्य में निवेश, ये सभी सामाजिक विकास है, मानव पूंजी का स्रोत है। लेकिन सड़क निर्माण में निवेश भौतिक पूंजी है, आर्थिक विकास है। तीस का ऑप्शन तीन। आगे देखिए इकतीस, थर्टी वन, इकतीस नंबर क्वेश्चन को पढ़िए। निम्नलिखित में से किस देश को विश्व ज्ञान अर्थव्यवस्था के श्रेष्ठ प्रयोग करने वाला देश माना जाता है? अमेरिका, ठीक है। कौन होगा? अमेरिका। ऑप्शन चार होगा, चार, अमेरिका, ठीक है। इकतीस का सही उत्तर ऑप्शन चार, अमेरिका। आगे देखिए बत्तीस, सवाल नंबर थर्टी टू, बत्तीस को पढ़िए। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निर्धनता का एक कारक कौन सा है? इनमें से निर्धनता का एक कारक कौन है? गरीबी का एक कारण कौन है? बेरोजगारी, हाँ। ऋणग्रस्तता, हाँ। जनसंख्या दबाव, हाँ। इनमें सभी सभी गरीबी निर्धनता का कारण है। बत्तीस का चार। आगे देखिए तैंतीस, सवाल नंबर तैंतीस को पढ़िए। तनवा किस राज्य में महिलाओं को नवीनतम कृषि तकनीक का प्रशिक्षण के लिए चलाई जा रही एक परियोजना है? तमिलनाडु में, ठीक है। तमिलनाडु राज्य में तनवा महिलाओं को नवीनतम कृषि तकनीक का प्रशिक्षण के लिए चलाई जा रही एक परियोजना है तमिलनाडु में, ठीक है। ऑप्शन चार। आगे देखिए चौंतीस, थर्टी फोर, चौंतीस नंबर क्वेश्चन पढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया बागवानी के अंतर्गत नहीं आती है? बागवानी के अंतर्गत इनमें से कौन सी क्रिया नहीं आती है? फल का उत्पादन आता है, मसाले का उत्पादन आता है, चाय का उत्पादन आता है, चावल का उत्पादन नहीं आएगा। चावल का उत्पादन एक खाद्यान्न फसल है जो बागवानी में नहीं आएगा, ठीक है, जिसका उत्पादन बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो चौंतीस का होगा दो, ऑप्शन दो। आगे देखिए पैंतीस, थर्टी फाइव, पैंतीस, पैंतीस नंबर थर्टी फाइव को पढ़िए। निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति स्वनियोजित है? इनमें से कौन सा व्यक्ति स्वनियोजित है? सरकारी विद्यालय का शिक्षक नहीं, इसको तो नियुक्त किया जाता है दूसरों के द्वारा। सरकारी बस का ड्राइवर नहीं, इसको बस के मालिक के द्वारा नियुक्त किया जाता है। निजी विद्यालय का शिक्षक नहीं, इसको विद्यालय के प्रधान शिक्षक के द्वारा नियुक्त किया जाता है। आगे, सीमेंट दुकान का मालिक, हाँ, यह व्यक्ति खुद स्वनियोजित है, ठीक है, ऑप्शन चार होगा। सीमेंट दुकान का मालिक व्यक्ति खुद स्वनियोजित है, ऑप्शन चार होगा, चार।
आगे देखिए सवाल नंबर छत्तीस, थर्टी सिक्स, छत्तीस को पढ़िए। सवाल नंबर थर्टी सिक्स, छत्तीस को पढ़ना है। ईंट निर्माण कार्य में कार्यरत व्यक्ति के रोजगार को कहा जाएगा दिहाड़ी मजदूर। ईंट निर्माण कार्य में कार्यरत व्यक्ति के रोजगार को कहा जाएगा दिहाड़ी मजदूर, ऑप्शन तीन। आगे देखिए सैंतीस, थर्टी सेवन, सैंतीस को पढ़िए। सैंतीस, थर्टी सेवन नंबर सवाल है, निम्न में कौन ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत होगा सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ठीक है, ऑप्शन तीन सौर ऊर्जा। बाकी ऑप्शन एक ताप बिजली, ऑप्शन दो पन बिजली, ऑप्शन चार कोयला, ये सभी ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है, लेकिन ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत होगा सौर ऊर्जा, ठीक है, ऑप्शन तीन। आगे देखिए अड़तीस, थर्टी एट, अड़तीस को पढ़िए। थर्टी एट है, निम्न में से कौन स्वास्थ्य के निर्धारण का सूचक नहीं है? इनमें से कौन स्वास्थ्य के निर्धारण का सूचक नहीं है? साक्षरता दर, ठीक है, साक्षरता दर, ठीक है, अड़तीस का तीन। आगे देखिए उनचालीस, थर्टी नाइन, उनचालीस को पढ़िए, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन। जैविक खाद को खेती के लिए सबसे उपयुक्त क्यों माना जाता है? जैविक खाद को खेती के लिए सबसे उपयुक्त क्यों माना जाता है? इसमें रासायनिक पदार्थ नहीं होता है, ठीक है, इसमें रासायनिक पदार्थ नहीं होता है। उनचालीस का सही उत्तर तीन होगा, थर्टी नाइन का ऑप्शन तीन। आगे देखिए अंतिम क्वेश्चन चालीस, अंतिम क्वेश्चन चालीस को पढ़िए। निम्नलिखित में किस देश में प्रजनन दर सबसे अधिक है? पाकिस्तान में, ठीक है, पाकिस्तान देश में प्रजनन दर सबसे अधिक है, ऑप्शन दो, ठीक है, ऑप्शन दो। तो चलिए अभी हम लोग बीते कल 18 अप्रैल को हुए Economics Arts में पूछे गए सभी एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सही सही आंसर को देखें। आप लोग सभी साइंस एवं कॉमर्स का स्टूडेंट इस वीडियो को पूरा देखिएगा और सभी क्वेश्चन को पढ़ने के साथ साथ आंसर को समझ लीजिएगा, ताकि कल होने वाले 20 अप्रैल को इकोनॉमिक्स एग्जाम के लिए आप लोगों के लिए हेल्पफुल साबित होगा, ठीक है। आपको ये वीडियो सहायता करेगा, हेल्प करेगा।